नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 21 सितंबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य में उद्योग स्थापित करने के लिए करेंगे Bihar में साथ शुरू होगा इस पांच National Highways का निर्माण। BSSC की ओर से द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा 2023 के लिए नोटिफिकेशन जारी। पिछले साल की अपेक्षा इस बार 10 फीट तक नीचे गया भूजल स्तर। आईसीसी रैंकिंग में नंबर एक पर मोहम्मद सिराज। अब चले बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Agriculture Graduate Trainee के पदों पर निकली भर्ती। Indian farmers fertiliser cooperative limited की ओर से Agriculture Graduate Trainee के पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में जो भी इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह H T T P S colon slash slash A G T dot I F F C O dot in slash पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तिथि 7 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो वे उम्मीदवार इसके लिए आवेदन कर सकते हैं जिनके पास 4 वर्षीय BSc कृषि पूर्णकालिक नियमित डिग्री हो। वे उम्मीदवार जिनके अंतिम सेमेस्टर के नतीजे नवंबर 2023 तक घोषित होने की उम्मीद है वे भी आवेदन कर सकते हैं। वहीं जिन कैंडिडेट्स ने एग्रीकल्चर में BSc की डिग्री वर्ष 2020 में एवं इसके बाद ही प्राप्त की है वे भी अप्लाई कर सकते हैं। वहीं आवेदन करने वाले कैंडिडेट्स को सामान्य ओबीसी उम्मीदवारों को डिग्री में न्यूनतम 60% अंक प्राप्त करने चाहिए। इसके अलावा एससी एसटी उम्मीदवारों को न्यूनतम 55% अंक प्राप्त करने चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। राज्य में उद्योग स्थापित करने के लिए करें ये। अगर आप भी राज्य में उद्योग स्थापित करने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अगर आप भी राज्य में उद्योग विभाग की सहायता से उद्योग स्थापित करना चाहते हैं तो उद्योग भवन पूर्व गांधी मैदान के कार्यालय में या फोन नंबर 728004800 पर संपर्क कर सकते हैं। बता दें कि इसके तहत बने बनाए औद्योगिक शेड मासिक किराए मात्र 4 रुपए प्रति वर्ग फुट से शुरू हो रहा है। वहीं से जुड़ी जानकारी के लिए आप वेबसाइट biada bihar dot in पर भी देख सकते हैं। मालूम हो कि इसके तहत विभाग की ओर से एक लाइन भी तैयार की गई है जो है अपनी माटी अपना रोजगार, औद्योगिक उड़ान के लिए Bihar है तैयार। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Daren Shahidi के बारे में। Daren Shahidi बेहतरीन मीडिया संस्थानों में से एक जामिया मिलिया इस्लामिया नई दिल्ली के पूर्व छात्र हैं। वह एक पत्रकार, राजनीतिक टिप्पणीकार, समाचार प्रस्तुतकर्ता और कहानीकार है। Bihar के एक छोटे से शहर गया से शहीदी बीबीसी, होम टीवी और स्टार टीवी के लिए एंकरिंग कर चुके हैं। वह हाल ही में एक अन्य शीर्ष पायदान के खेल प्रसारक में शामिल हुए। थिएटरों में अब भी सक्रिय है। इस शख्स ने उर्दू और हिंदी में 15 से 20 नाटक किए हैं। एक सफल पत्रकार बनने के बाद भी वह अपनी जड़ों को नहीं भूले, जहां से उन्होंने शुरुआत की थी और इसलिए उन्होंने अभी भी खुद को दास्तानगोई में गतिशील बनाए रखा है। अपने अनुभव और काम के कारण पत्रकारिता जगत में एक वांछनीय प्रोफाइल के साथ उन्हें 2007 में वार्षिक समाचार टेलीविजन पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ खेल प्रस्तुतकर्ता से सम्मानित किया गया था। मुख्य धारा की टीवी पत्रकारिता से लेकर सुपर हिट प्राइम टाइम खेल समाचारों तक डेरेन ने हर गुजरते दिन के साथ अपना स्तर बढ़ाया है। बिना HSRP number plate लगाए वाहन की डिलीवरी करने वाले dealer पर होगी कार्रवाई। यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि नए वाहनों में बिना HSRP number plate लगाए ही उसकी डिलीवरी की जा रही है, जो कि मोटर वाहन अधिनियम 1988 एवं केंद्रीय मोटर वाहन नियमावली उन्नीस सौ नवासी तथा मोर्थ एवं परिवहन विभाग द्वारा निर्गत आदेश का उल्लंघन है। ऐसे में इसको लेकर राज्य परिवहन आयुक्त डॉक्टर आसिमा जैन के द्वारा सभी जिलों के जिला परिवहन पदाधिकारी को आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। इसी निर्देश का पालन करते हुए अब बिना HSRP number plate लगाए वाहन की डिलीवरी करने वाले वाहन विनिर्माताओं या dealer को कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि उनका यूजर आईडी और पासवर्ड ब्लॉक किया जाएगा। इसके अलावा ट्रेड सर्टिफिकेट को भी निलंबित किया जा सकता है। Bihar में इस साल शुरू होगा इस पांच नेशनल हाईवे का निर्माण। Bihar में इस साल पांच नेशनल हाईवे का निर्माण होने वाला है, जिसे 2025 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। हालांकि इसके निर्माण कार्य के पूरा होने में विलंब भी हो सकती है। बता दें कि राज्य में इस साल जन पांच नेशनल हाईवे का निर्माण कार्य शुरू होने वाला है। उसमें एक हजार सत्ताईस करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला राम जानकी मार्ग एन एच दो सौ सत्ताईस ए नौ सौ इक्यानवे दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला जयनगर दरभंगा एन एच एक सौ पाँच चार सौ सतहत्तर दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला munger भागलपुर एन एच अस्सी करीब एक सौ नौ करोड़ छियासी लाख संतावन हजार नौ सौ चौसठ रुपए की लागत से बनने वाले इंकगरसराय आरओबी एन एच एक सौ दस और एक हजार साठ दशमलव एक छह करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले चौसा बक्सर बाईपास एन एच तीन सौ उन्नीस ए शामिल है। BSSC की ओर से द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा 2023 के लिए नोटिफिकेशन जारी। Bihar कर्मचारी चयन आयोग की ओर से द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा 2023 के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके तहत ग्यारह हजार अंठानवे रिक्त पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं, वे आवेदन प्रक्रिया शुरू होने के बाद BSSC की ऑफिशियल वेबसाइट B S S C dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन प्रक्रिया की शुरुआत 27 सितंबर 2023 से हो रही है, तो वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 11 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं अगर इसके लिए हम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्थान से इंटरमीडिएट की परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करने के लिए उम्मीदवार नोटिफिकेशन देख सकते हैं।
अब घर बैठे करें EpindDaan, ये है package. 28 सितंबर से Bihar के गया में लगने वाले विश्व प्रसिद्ध पितृपक्ष मेले की शुरुआत होने वाली है, जो कि 14 अक्टूबर तक चलेगी। इस दौरान देश के कई हिस्सों से लोग गया पहुंचकर अपने पितरों को मोक्ष दिलाने के लिए पिंडदान करते हैं, लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं जो पिंडदान करने के लिए गया नहीं आ पाते। ऐसे लोगों के लिए EpindDaan की व्यवस्था की गई है, जिसके तहत लोग घर बैठे बैठे ही गया में पिंडदान करवा सकते हैं। मालूम हो कि EpindDaan में सारे कर्मकांड की वीडियो रिकॉर्डिंग होगी और उसे पेनड्राइव में कर EpindDaan करने वाले पिंडदानी को उपलब्ध करवाया जाएगा। बता दें कि EpindDaan की बुकिंग Bihar राज्य पर्यटन निगम के द्वारा अपने ट्रैवल ट्रेड अकाउंट पर की जाएगी। वहीं इस सुविधा का लाभ लेने के लिए सिर्फ तेईस हजार रुपए खर्च करने होंगे। बता दें कि राशि एक मुश्त जमा करनी होगी। इसमें पूजन सामग्री एवं पंडित का दक्षिणा भी शामिल है। कृषि वानिकी योजना अंतर्गत बांस लगाने का सुनहरा मौका। अगर आप भी बांस लगाने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar सरकार पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के द्वारा कृषि योजना अंतर्गत बांस लगाने का सुनहरा अवसर दिया गया है। बता दें कि इस योजना के तहत कृषकों के आर्थिक आमदनी में वृद्धि, जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभाव में कानी एवं उद्योगों को कच्चे माल की आपूर्ति करने हेतु निजी भूमि पर वृक्षारोपण के लिए बांस की टिश्यू कल्चर तकनीक द्वारा तैयार विभिन्न उपयोगी उन्नत प्रजातियां उपलब्ध कराए जाएंगे। मालूम हो कि इस योजना के अंतर्गत आवेदन के साथ सुरक्षित दस रुपए प्रति पौधा संबंधित वन प्रमंडल पदाधिकारी के कार्यालय में नगद postal order fixed deposit NSC के द्वारा राशि जमा कर बांस का पौधा प्राप्त कर सकते हैं, जिसके बाद तीन वर्ष पश्चात पौधों की 50 प्रतिशत से अधिक उत्तरजीविता होने पर कृषक को साठ रुपए प्रति पौधा प्रोत्साहन राशि एवं दस रुपए सुरक्षित राशि वापस कर दिए जाएंगे। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप शून्य छह एक दो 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 छह नौ एक एक या नौ चार सात तीन शून्य चार पाँच नौ नौ दो पर कार्यालय अवधि में संपर्क कर सकते हैं। पिछले साल की अपेक्षा इस बार 10 फीट तक नीचे गया भूजल स्तर। लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग यानी कि पीएचईडी के द्वारा राज्य के 28 जिलों की भूजल स्थिति की रिपोर्ट जारी की गई है, जिसके अनुसार इन 28 जिलों में से 24 जिलों में पिछले साल की तुलना में स्थिति खराब है, यानी कि केवल चार जिले ही ऐसे हैं जहां भूजल स्तर थोड़ा ठीक है। बता दें कि विभाग के अनुसार जिन जिलों के भूजल स्तर में कमी आई है उसमें nalanda, हिलसा में 2022 की तुलना में 2023 में 10.9 फीट की कमी आई है। वहीं इसके अलावा nawada में 10.6 फीट, jehanabad में 10.2 फीट, गोपालगंज में 2 फीट, दरभंगा में 1.8 फीट, munger में 4 इंच, अरवल में 11 इंच, patna पश्चिम में 9.4 फीट, shiekhpura में 8.2 फीट, lakhisarai में 5.6 फीट भूजल स्तर नीचे गया है। बता दें कि भूजल स्तर में कमी का कारण कम बारिश का होना बताया गया है। वहीं भूजल स्तर में आई कमी को लेकर Bihar विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा के द्वारा कहा गया है कि राज्य में चार वर्षों से जल जीवन हरियाली योजना लागू रहने के बावजूद भी जलस्तर का नीचे गिरना इस योजना की विफलता को दर्शाता है। राज्य में यह संकट भविष्य के संकट की ओर इशारा कर रहा है। ऐसे में सरकार को सर्वदलीय बैठक बुलाकर इस संकट के समाधान हेतु बातचीत करनी चाहिए।
Bihar के पर्यटन में आज हम बात करेंगे अमझर शरीफ के बारे में। अमझर शरीफ औरंगाबाद जिले में स्थित है और इस्लाम के सबसे महत्वपूर्ण धार्मिक केंद्रों में से एक है। आपको बता दें कि यह दरगाह को हजरत सैयदाना मोहम्मद जिलानी के नाम जाने जाने वाले मुस्लिम पीर के लिए कब्र के रूप में बनाया गया था, जो आज मुस्लिम समुदाय के लोगों के बीच महत्वपूर्ण तीर्थ स्थलों में से एक माना जाता है। इस दरगाह की खासियत यहाँ जून के पहले सप्ताह के दौरान आयोजित होने वाले महान पीर की वर्षगांठ पर देखने को मिलती है, जब लाखों की संख्या में मुस्लिम समुदाय और भी अन्य समुदाय के लोग जो सूफीवाद में यकीन रखते हैं इस तीर्थ स्थल पर जाते हैं। इस अवसर पर तीर्थयात्रियों के लिए बाबा हजरत के पवित्र बाल प्रदर्शित किए जाते हैं। CM Nitish ने महिला आरक्षण बिल को लेकर मुख्य सचिवालय में पत्रकारों से कहा ये बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मुख्य सचिवालय में महिला आरक्षण बिल पर पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा गया कि हम तो शुरू से ही इसके पक्ष में है। संसद में मेरा दिया गया भाषण देख लीजिए। संसद और विधानसभा सब जगह महिलाओं को आरक्षण मिलना चाहिए, लेकिन दिक्कत यह है कि लोग लागू करेंगे नहीं। यह तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था। उन्होंने कहा कि हर दस साल पर जाति गणना होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। हमने ही सबसे पहले महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण दिया। वर्ष दो हजार आठ में पंचायती राज संस्थाओं में और वर्ष दो हजार सात में नगर निकायों में हमने महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण दिया। प्रारंभिक शिक्षक नियोजन में हमने महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण दिया। बाद में सभी सरकारी नौकरियों में महिलाओं को पैंतीस प्रतिशत आरक्षण दिया। उन्होंने कहा कि Bihar में महिलाओं के लिए काफी काम किए गए हैं। अब हमारी मांग है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग की महिलाओं को लोकसभा और विधानसभा में आरक्षण मिलना चाहिए। शिक्षा विभाग ने छह सौ नब्बे हेडमास्टरों का वेतन किया बंद। जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा आदेश जारी कर यह जानकारी दी गई है कि Bihar के jehanabad में 690 हेडमास्टर के वेतन को रोक दिया गया है। बता दें कि इन सभी हेडमास्टर के वेतन को इसलिए रोका गया है क्योंकि पत्रांक 2628 में यह निर्देश दिया गया है कि जिले के 690 विद्यालय के प्रधानाध्यापक द्वारा छात्र एवं छात्राओं का डीबीटी नहीं कराया गया है। ऐसे में जब तक छात्र छात्राओं का डीबीटी नहीं कराया जाता है तब तक इनका वेतन बंद रहेगा। मालूम हो कि अठारह सितंबर को मामला सामने आने के बाद शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा इन स्कूलों के हेडमास्टरों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए चौबीस घंटे के अंदर डेटा पूरा करने का निर्देश दिया गया था, जिसके बाद जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा इन हेडमास्टर्स के वेतन पर रोक लगाई गई। Bihar के चाय वाले की बेटी पर बीएचयू ने खर्च किए साठ लाख रुपए। Bihar के rohtas जिले के सेमारी गांव के चाय वाले मुन्ना की बेटी प्रिया फरवरी 2022 में बीएचयू यानी कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के ट्रॉमा सेंटर आई थी, जहां उसे डॉक्टरों के द्वारा वेंटिलेटर पर रख इलाज किया गया। बता दें कि प्रिया के बचने की उम्मीद बेहद कम थी, लेकिन अब वह स्वस्थ है और बोलने लगी है और एक महीने बाद वो डिस्चार्ज हो जाएगी। लेकिन आपको बता दें कि प्रिया के पाँच सौ सैंतालीस दिन के इलाज पर कुल साठ लाख रुपए खर्च आई हैं, जिसे बीएचयू के द्वारा दिया गया है। दरअसल विश्वविद्यालय प्रशासन के द्वारा बच्ची के निःशुल्क इलाज व उसके परिजनों के भोजन की अनुमति ली गई थी। मालूम हो कि प्रिया का एक वीडियो भी सामने आया है, जिसमें वो खुद का नाम बताते नजर आ रही हैं और साथ ही यह भी बताती हैं कि वह कक्षा दो में पढ़ती हैं और खेलने के दौरान उसे गमले से चोट लग गई थी।
Patna High Court ने एनएच के निर्माण और मरम्मती के मामले पर की सुनवाई। बीते दिन Patna High Court के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में राष्ट्रीय राजमार्गों के निर्माण व मरम्मती से संबंधित जनहित याचिकाओं पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा एनएचएआई और संबंधित जिलाधिकारियों को प्रगति रिपोर्ट देने का निर्देश दिया गया और साथ ही कोर्ट की ओर से महेश खुट saharsa एनएच रोड के निर्माण करने वाले ठेकेदार को पार्टी बनाने का निर्देश दिया गया। बता दें कि कोर्ट को संबंधित अधिवक्ताओं को जानकारी देते हुए बताया गया कि राज्य में विभिन्न एनएच सड़कों के निर्माण और मरम्मती का कार्य बहुत धीमी गति से चल रहा है। वहीं कई ऐसे भी राष्ट्रीय राजमार्ग हैं जिनका निर्माण कार्य भी प्रारंभ नहीं हो सका है और कई स्थानों पर भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया पूरी नहीं होने के कारण एनएच रोड के निर्माण में देरी हो रही है। बता दें कि इन जनहित याचिकाओं पर आगे भी सुनवाई की जाएगी। Bihar के कई जिलों में बारिश की संभावना। Bihar में कमजोर हुए मानसून को एक बार फिर से एक्टिव होने की बात कही जा रही है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार 23 सितंबर तक प्रदेश में बारिश होने की संभावना जताई जा रही। बता दें कि प्रदेश के कई जिलों में 21 से 23 सितंबर तक बारिश होने की संभावना जताई गई है। साथ ही साथ इन जिलों में आसमान में बादल छाए रहने की बात कही गई है, जिससे कि तापमान में हल्की गिरावट देखने को मिल सकती है। बता दें कि इक्कीस सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के अधिकांश जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। इस दौरान supaul, अररिया, kishanganj, purnea, katihar, भागलपुर, बांका, jamui, madhepura, katihar जिलों में एक या दो स्थानों पर बारिश होने की संभावना है। साथ ही 22 सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि vaishali, samastipur, purnea, katihar, भागलपुर, बांका, गोपालगंज, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, sitamarhi, sheohar, madhubani, supaul, अररिया, kishanganj जिलों में एक या दो स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना है। मिर्जापुर कास्ट की ये एआई जनरेटेड तस्वीरें उड़ा देंगी होश। वेब सीरीज मिर्जापुर और उनके किरदार लोगों को काफी पसंद आते हैं। मालूम हो कि इस वेब सीरीज का दो सीजन आ चुका है जो लोगों को खूब पसंद आया था। वहीं अब सभी इसके तीसरे सीजन के इंतजार में बैठे हैं। लेकिन इस बीच मिर्जापुर कास्ट की AI generated gym edit photos social media पर काफी तेजी से वायरल हो रही है। बता दें कि एक इंस्टाग्राम यूजर के द्वारा दस तस्वीरें शेयर की गई है जो कि एआई से जनरेटेड है। इस दस फोटो में कालीन भैया, मुन्ना त्रिपाठी, बबलू पंडित, गुड्डू पंडित, बिना त्रिपाठी, कंपाउंडर गोलू त्रिपाठी, बाबूजी, मकबूल खान और माधुरी दीक्षित की तस्वीरें शामिल है, जिनका लुक बेहद शानदार लग रहा है। इसे लोगों के द्वारा खूब पसंद किया जा रहा। गांधी मैदान बुकिंग के लिए अब लगानी होगी बोली। Bihar की राजधानी patna में स्थित गांधी मैदान में मेला या अन्य व्यावसायिक आयोजनों के लिए जगह लेने के लिए बोली लगानी होगी। बता दें कि पहले सरकारी दर के हिसाब से जगह मिलती थी, लेकिन अब बोली लगाने पर जगह दी जाएगी, जिससे कि सरकारी राजस्व में डेढ़ गुना तक इजाफा होगा। मालूम हो कि अभी गांधी मैदान में एक रुपए बीस पैसे प्रति वर्ग फीट प्रतिदिन के हिसाब से बुकिंग करने का किराया लगता है और साथ ही अठारह प्रतिशत जीएसटी लगता है। ऐसे में अब नई व्यवस्था के अनुसार प्रत्येक ब्लॉक की बोली लगाने वाली होगी और सबसे ऊंची बोली लगाने वाले को जगह आवंटित किया जाएगा। बता दें कोई भी व्यवसायी या संस्था अधिकतम दो ब्लॉक की बुकिंग के लिए बोली में भाग ले सकते हैं। हालांकि धार्मिक व राजनीतिक कार्यक्रम के लिए व्यवस्था में कोई बदलाव नहीं किया गया है।
यानी कि इन कार्यक्रमों के लिए पुरानी व्यवस्था ही रहेगी। चारा घोटाले से संबंधित मामले में अदालत में पेश हुए लालू। बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव चारा घोटाले के मामले में सीबीआई के विशेष अदालत में पेश हुए, जिसमें मुख्य न्यायाधीश के रूप में महेश कुमार थे। वहीं इस संबंध में लालू यादव के अधिवक्ता सुधीर कुमार सिन्हा के द्वारा बताया गया कि बीते दिन सीबीआई की ओर से अदालत में किसी गवाह को पेश नहीं किया गया, जिसके बाद अदालत की ओर से सीबीआई को निर्देश दिया गया कि वे अपने गवाह को जल्द से जल्द पेश करें, क्योंकि यह मामला बहुत पुराना हो चुका है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह मामला भागलपुर और बांका कोषागार से फर्जी विपत्र के सहारे छियालीस लाख रुपए की अवैध निकासी से संबंधित है, जिसमें सीबीआई के द्वारा लालू यादव सहित चौवालीस लोगों को आरोपित बनाकर आरसी तिरसठ ए बटा छियानवे दर्ज किया गया था, जिनमें से बाईस लोगों की मौत हो चुकी है। सीएम के मुख्य सचिवालय के निरीक्षण में लेट पाए जाने पर मंत्री ने दी सफाई। बीते दिन करीब साढ़े नौ बजे सुबह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मुख्य सचिवालय पहुंच गए, जहां उन्होंने सचिवालय का निरीक्षण किया। इस दौरान कई मंत्री ऐसे थे जो वहां मौजूद नहीं थे, जिस पर सीएम नीतीश के द्वारा सभी को समय से दफ्तर आने का निर्देश दिया गया। वहीं अब सचिवालय के निरीक्षण में लेट पाए जाने वाले मंत्री के द्वारा अपनी सफाई दी गई है। बता दें, ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार के द्वारा कहा गया कि वो तो वहां थे ही, हो सकता है कि पाँच दस मिनट लेट हुआ हो, लेकिन मुख्यमंत्री के निर्देश का अक्षरशः पालन होगा, उसमें कटौती की कहीं से कोई गुंजाइश नहीं है। उन्होंने कहा कि जब जवाबदेही मिली है, काम का अवसर मिला है, तो उसका पालन भी किया जाएगा। यह राज्य के हित में है, मुख्यमंत्री के संकल्प के हित में है। महिला आरक्षण बिल को लेकर लालू राबड़ी पर बरसे जीतन राम मांझी। बीते मंगलवार को लोकसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा महिला आरक्षण विधेयक को पेश किया गया, जिसके बाद इस विधेयक को लेकर राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज हो गई है। बता दें कि अब इस पर Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हम नेता जीतन राम मांझी के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया दी गई और साथ ही राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और उनकी पत्नी और Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी पर तंज भी कसा गया है। मालूम हो कि जीतन राम मांझी के द्वारा कहा गया कि ये बिल पहले ही आना चाहिए था। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की स्पष्टता और सम्मान के चलते ये बिल लाया गया है। ये बिल जरूर पारित होगा। इस बिल को जेडीयू की ओर से समर्थन दिया गया है, इसके लिए उनका धन्यवाद। वहीं मैं राबड़ी देवी से यही कहना चाहता हूं कि आप पति पत्नी पंद्रह सालों तक Bihar में शासन में थे, उस दौरान उन्होंने महिला आरक्षण के लिए क्या किया था। आईसीसी रैंकिंग में नंबर एक पर मोहम्मद सिराज। आईसीसी के द्वारा ताजी जारी वनडे गेंदबाजी की रैंकिंग में भारतीय क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज पहले स्थान पर हैं। हालांकि इसकी टॉप 10 की रैंकिंग में कुलदीप यादव भी शामिल है, लेकिन इन्हें रैंकिंग में नुकसान हुआ है। दरअसल कुलदीप यादव इस रैंकिंग में नौवें स्थान पर हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मोहम्मद सिराज आईसीसी के गेंदबाजी के रैंकिंग में छह सौ चौरानवे अंकों के साथ है। मालूम हो कि मोहम्मद सिराज के द्वारा एशिया कप में कुल दस विकेट चटकाए गए थे। ऐसे में टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा विकेट लेने के मामले में वह दूसरे नंबर पर थे। श्रीलंका के मथीसा पथिराना में ग्यारह विकेट लेकर टॉप पर रहे। सिराज ने अब तक खेले उनतीस वनडे मैचों में कुल तिरपन विकेट लिए हैं।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। बहादुर शाह द्वितीय ने अठारह में अंग्रेजों के समक्ष आत्मसमर्पण किया। प्रसिद्ध भारतीय तैराक मिहिर सेन ने उन्नीस सौ छियासठ में आज ही के दिन बास्फोरस की खाड़ी को पार करके एक और कीर्तिमान अपने नाम किया। भारत एवं ब्रिटेन के बीच बेहतर संबंध के लिए Liberal Democratic Friends of India Society की स्थापना 2000 में हुई। रिलायंस के कृष्णा गोदावरी बेसिन में 2008 को तेल उत्पादन शुरू हुआ। भाजपा आला कमान ने 2009 में महाराष्ट्र व हरियाणा विधानसभा के लिए उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी की। हिंदी में शिष्ट हास्य लिखने वाले कलाकारों में अग्रणी लेखक आनंद पूर्णानंद को जन्म अठारह सौ पंचानवे में हुआ। हिंदी सिनेमा की जानी मानी अभिनेत्री अजरा का जन्म अठारह सौ पंचानवे में हुआ। भारतीय स्वतंत्रता के सेनानी जो 1948 से उन्नीस सौ चौवन तक सौराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री उच्छंगराय नवलशंकर ढेबर का जन्म 1905 में हुआ। प्रसिद्ध अभिनेत्री और गायिका नूर जहां का जन्म 1926 में हुआ, जिन्होंने भारतीय और पाकिस्तानी सिनेमा में कार्य किया। भारतीय फिल्म अभिनेत्री करीना कपूर का जन्म 1980 में हुआ। आमेर का वीर और बहुत ही कूटनीतिज्ञ राजा सवाई जयसिंह का निधन सत्रह सौ तिरालीस में हुआ। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी, पत्रकार, सामाजिक कार्यकर्ता तथा सांसद अमरनाथ विद्यालंकार का निधन उन्नीस सौ पचासी में हुआ। आज के दिन को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस और विश्व अल्जाइमर दिवस के रूप में मनाया जाता है। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे सिख सुरक्षा कर्मियों के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सिख सुरक्षा कर्मियों के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि दावा किया जा रहा है कि सिख नेता हरदीप सिंह की हत्या के बाद राष्ट्रपति भवन में सिख सुरक्षा कर्मियों को बदल दिया गया है और सेना सिख सैनिकों की छुट्टी देने से इनकार कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है और वैमनस्यता पैदा करने के इरादे से साझा किया गया है, ऐसा कोई निर्णय नहीं लिया गया है। इस तीन टिप्स से वाईफाई होगा फास्ट। अगर आपका भी इंटरनेट स्लो चल रहा है तो आप तीन टिप्स के साथ इससे फास्ट कर सकते हैं। जब आप इंटरनेट कनेक्शन लेते हैं तो आपका डेटा का एक प्लान होता है, जिसमें आप तय सीमा का प्लान लेते हैं तो इसका कोटा खत्म होने पर इंटरनेट अपने आप स्लो हो जाता है। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ है तो आपको अपने प्लान को चेक करना चाहिए। वहीं आपका प्लान अनलिमिटेड है तो आपको स्लो इंटरनेट की शिकायत अपने प्रोवाइडर से करनी चाहिए। आपके घर में राउटर कहाँ लगा है यह भी इंटरनेट स्पीड के मामले में काफ़ी अहम होता है। अगर आपने राउटर सही जगह नहीं लगाया है तो आपको स्पीड अच्छी नहीं मिलेगी। राउटर को ऐसी जगह लगाएं जहां पर कोई रुकावट ना हो। अगर राउटर को घर के बीच में लगाया जाए तो सभी को अच्छी स्पीड मिलेगी। किसी ऐसे कोने में राउटर न लगाएं जहां वेब्स में रुकावट आए। इसके अलावा वीपीएन की वजह से भी कई बार इंटरनेट को स्पीड स्लो हो जाती है। अगर आपको वीपीएन की जरूरत नहीं है तो आपको इसे डिलीट कर देना चाहिए। वहीं कई बार जूम ऐप की वजह से भी इंटरनेट स्लो हो जाता है। ऐसे में आपको इंटरनेट स्लो करने वाले ऐप को अपने डिवाइस में से तुरंत डिलीट कर देना चाहिए।
patna मेट्रो डिपो के लिए जमीन देने वाले किसानों को मुआवजे के लिए आज से आवेदन की होगी जांच। मेट्रो रेल डिपो के निर्माण के लिए रानीपुर और पहाड़ी मौजा में पचहत्तर दशमलव नौ सौ पैंतालीस एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया गया है। इस जमीन का कुल बेरासी खेसरा है। अब तक 110 रैयतों के बीच एक सौ तीस दशमलव शून्य तीन करोड़ की राशि का भुगतान किया गया है। शेष तीन सौ बावन आवेदनों की जांच के लिए जिला भू अर्जन कार्यालय ने सदर सीओ को भेजा था। इसमें बेरासी आवेदनों का सीओ के द्वारा जिला भू अर्जन कार्यालय को जाँच प्रतिवेदन उपलब्ध कराया गया है। वहीं अब आज यानी कि गुरुवार से विशेष अभियान चलाकर रोस्टर के अनुरूप मौजा वार शिविर लगाकर पंद्रह दिनों में लंबित आवेदनों का जांच प्रतिवेदन उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह निर्देश डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा दिया गया है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में एयर इंडिया ने 16 एयरपोर्ट पर क्या शुरू किया है? ऑप्शन ए उड़ान योजना, ऑप्शन बी क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना, option C project Abhinandan, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी प्रोजेक्ट अभिनंदन। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य सरकार ने निपाह वायरस फैलने के कारण राज्य में हाई अलर्ट घोषित किया है? Option A Kerala, option B Assam, option C Manipur, option D Orissa. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए केरल। अगला सवाल, स्वतंत्रता के उपरांत Bihar में उग्र छात्र आंदोलन की शुरुआत कब हुई? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ इकसठ, ऑप्शन डी उन्नीस सौ चौहत्तर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचपन। अगला सवाल, Bihar में कोजागरा व्रत मुख्यतः कहाँ मनाया जाता है? ऑप्शन ए मगध क्षेत्र में, ऑप्शन बी भोजपुरी क्षेत्रों में, ऑप्शन सी मिथिलांचल में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मिथिलांचल में। अगला सवाल, अशोक का सिंह स्तंभ कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए राजगीर में, ऑप्शन बी patna में, ऑप्शन सी vaishali में, ऑप्शन डी गया में।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी vaishali में। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नीतीश कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, विकास दास, राजू, एस दिनेश, के के, मोहम्मद जुबेर आलम, रामचंद्र सिंह, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद मुमताज, राजकिशोर महतो, पंकज कुमार दास, पंचम वर्मा, जितेंद्र ठाकुर, मोहम्मद फहीम, पवन सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भूजल स्तर में आई कमी को खत्म करने के लिए आपके अनुसार सरकार को क्या-क्या कदम उठाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।